हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल KL study में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं पर्यावरण अध्ययन में भोजन, भोजन के बारे में, ठीक है। कौन सा भोजन कहाँ से भारत में आया है, प्रोटीन के मुख्य स्रोत कौन-कौन से हैं, कार्बोहाइड्रेट के कौन-कौन से हैं, कहाँ पर कौन सी चीज़ खाई जाती है, किस फसल का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस राज्य में होता है, इसके बारे में। और सीटेट में इससे एक से दो क्वेश्चन हर बार पूछे जा रहे हैं, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन होने वाला है। तो आइए देरी ना करते हुए शुरू करते हैं अपना सेशन। सबसे पहले दिया गया है मिर्ची, ठीक है। तो जो मिर्ची है वो कहाँ से आई है, तो पुर्तगाल देश के व्यापारी दक्षिण अमेरिका से मिर्ची लाए थे, ठीक है। तो एक तो यही क्वेश्चन बन जाता है कि मिर्ची भारत में कहाँ से आई, दक्षिण अमेरिका से। कौन लाया था, तो पुर्तगाली लाए थे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं गोभी और मटर, ये कहाँ से आए हैं, तो गोभी और मटर आए हैं यूरोप से, ठीक है। भारत में गोभी और मटर कहाँ से आया है, यूरोप से। नेक्स्ट दिया है भिंडी, भिंडी कहाँ से आई है, तो अफ्रीका से आई। नेक्स्ट दिया गया है सोयाबीन, सोयाबीन कहाँ से आया है भारत में, तो चीन से सोयाबीन को लाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया है आलू, मिर्ची और चाय, ये तीनों सात समंदर पार से आए हैं और ये जो एनसीईआरटी में दिया गया है वहीं से ये टॉपिक लिए गए हैं, ठीक है। फिर देसी चीज़ें कौन कौन सी हैं, तो बेर है, आम, संतरा, केला, बैगन, मूली, सेम, करेला, पालक, परवल, टिंडा, मेथी, सारे के सारे हैं देसी। मतलब इसे ट्रिक से याद कैसे रखेंगे, बेर, आम, संतरा, केला, बैगन, मूली, सेम, करेला, पालक, परवल, टिंडा, मेथी, सारे के सारे हैं देसी, ठीक है। बेर, आम, संतरा, केला, बैगन, मूली, सेम, करेला, पालक, परवल, टिंडा, मेथी, सारे के सारे हैं देसी, ठीक है। तो इस तरह से ये याद रहेगा। इसके अतिरिक्त भी यदि पूछें आपसे, जैसे कह दिया कि तंबाकू किस देश से आई है, तो वो है मैक्सिको, ठीक है। कहाँ से, मैक्सिको से। यदि ज्वार का पूछ लें तो ज्वार भी कहाँ से आया है, अफ्रीका से। मूंग भारत की है, ठीक है। और यदि पूछ लें कि जो केला है, केला आया है इंडो चाइना से, ठीक है। तो इस तरह से पूछे जा सकते हैं। तो जो एनसीईआरटी में दिए गए हैं वो इतने ही हैं, ठीक है, जितना इसमें इंक्लूड है। नेक्स्ट देखते हैं फसलें और उनके उत्पादक राज्य, मतलब किस फसल का सर्वाधिक उत्पादन भारत के किस राज्य में होता है, ठीक है। तो इससे भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो जैसे चावल है, चावल का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है, पश्चिम बंगाल। सेकंड नंबर यदि ऑप्शन में दिया है तो उत्तर प्रदेश, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया है गेहूं, गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन उत्तर प्रदेश में और पंजाब में सेकंड नंबर पर, ठीक है। गन्ना, गन्ना का सबसे ज़्यादा उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है और गन्ना ऐसी फसल है जिसको सर्वाधिक पानी की जरूरत होती है। नेक्स्ट दिया गया है केला, केला दिया है तमिलनाडु है। यदि तमिलनाडु ऑप्शन में नहीं है, केरल है तो वो भी सही होगा, और केरल, केरल तमिलनाडु दोनों नहीं है तो कर्नाटक होगा। मतलब केला जो है पश्चिमी घाट में जितने भी राज्य पड़ते हैं उसमें आ, केला का उत्पादन सर्वाधिक होता है। नेक्स्ट दिया है लौंग, लौंग केरल और कर्नाटक। हल्दी कहाँ से आई है, सॉरी हल्दी का सर्वाधिक उत्पादन तो आंध्र प्रदेश में होता है।
नेक्स्ट दिया गया है काली मिर्च। काली मिर्च का सर्वाधिक उत्पादन केरल में और कर्नाटक में। लाल मिर्च का कहाँ पर होता है? तो तमिलनाडु। तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, मतलब आसपास के राज्य यदि ऑप्शन में है और ये नहीं है तो ये भी सही होंगे, ठीक है। कुल फल, यदि फलों की बात करें कि फलों का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है तो महाराष्ट्र में। सब्जियों का सर्वाधिक उत्पादन पश्चिम बंगाल में। कुल खाद्यान्न, खाद्यान्न फसलों का तो उत्तर प्रदेश में, ठीक है, खाद्यान्न फसलों का उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट देखते हैं मोटे अनाज जैसे ज्वार बाजरा, ठीक है, इनका उत्पादन राजस्थान में। कुल दलहन है और कुल तिलहन, इनका उत्पादन होता है हमारे मध्य प्रदेश में। आलू का सर्वाधिक उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है और मसाले, मसालों का सर्वाधिक उत्पादन होता है गुजरात में, ठीक है। आगे दिया गया है काजू और अंगूर, इन दोनों का कहाँ होता है? महाराष्ट्र में। सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन मध्य प्रदेश, तिलहन फसलों में आ जाएगा, ठीक है, तो मध्य प्रदेश। इसके अलावा ये भी याद रखना, जैसे पूछ लिया कि भारत का जूट क्षेत्र कौन सा है तो वो है पश्चिम बंगाल। भारत का नारियल प्रदेश कौन सा है तो केरल है। भारत के मसालों का बगीचा भी कौन सा है? केरल है। यदि पूछ लें भारत, भारत में चावल का कटोरा तो छत्तीसगढ़ है। विश्व की रोटी की टोकरी क्या है तो प्रेरी है। विश्व का काफ़ी पत्तन क्या है तो सेंटोस है, ठीक है। कोलानट की भूमि यदि पूछ लें तो अफ्रीका है। विश्व का कहवा पात्र तो ब्राजील है और कहवा मंडी पूछें तो साओ पालो है, ठीक है। और भारत का सोया प्रदेश मध्य प्रदेश है। भारत का फलों की डलिया क्या है तो हिमाचल प्रदेश है, ठीक है। आगे देखते हैं कहाँ पर कौन सी चीज़ खाई जाती है। इससे क्वेश्चन हर बार हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं। तो जैसे कहाँ पर कौन सी चीज़ खाई जाती, सबसे पहले दिया गया है केरल, तो नारियल से बना हुआ टैपियोका केरल में खाया जाता है, ठीक है। केरल में बहुत ही फेमस है टैपियोका। टैपियोका का दूसरा नाम कोप्पा भी है या कापा कहीं कहीं मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट दिया है केरल में मिश्रित सब्जी भी खाई जाती है। अब थोड़ा सा इसको घुमा करके कैसे पूछ सकते हैं कि अवियल, अवियल क्या होता है? मिश्रित सब्जी होती है, ठीक है। मिश्रित सब्जी को मतलब मिला करके सब्जी बनाई जाती होगी, ठीक है, उसे अवियल कहते हैं। और कहाँ पर प्रसिद्ध है तो केरल में। नेक्स्ट दिया गया है केरल में केले के फूल की सब्जी भी खाई जाती है। किसकी? केले के फूलों की सब्जी। नेक्स्ट दिया है केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक में इडली, डोसा और चावल भी प्रसिद्ध हैं, ठीक है। टेपियोका जो है वो कसावा पेड़ की जड़ों से प्राप्त होता है और कसावा जो होता है एक पेड़ होता है इसकी जड़ों से और नारियल से भी बनाया जाता है, ठीक है। तो जो कसावा पेड़ की जड़ों से टेपियोका बनाया जाता है यह एक प्रकार का स्टार्च होता है। क्या होता है? स्टार्च, ठीक है। आगे देखते हैं नागालैंड। नागालैंड में क्या प्रसिद्ध है तो नागालैंड में बांस के कौपल और मोमोस, ये कहाँ? नागालैंड। नेक्स्ट दिया है पंजाब। पंजाब में सरसों का साग और मक्के की रोटी और पूरी कहाँ पर प्रसिद्ध है? पंजाब में है। नेक्स्ट दिया गया है गोवा। गोवा में नारियल के तेल में बनी हुई समुद्र की मछली, ये याद रखना कि नारियल के तेल में तो गोवा है और यदि सरसों का तेल पूछ ले तो जम्मू कश्मीर है, ठीक है। सरसों के तेल में बनी हुई मछली जम्मू कश्मीर।
नेक्स्ट दिया है गुजरात का, तो गुजरात में मशरूम, मिठाई, ढोकला और चटनी वाले चावल, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पूरी साग और गुजरात में एक बलसांड स्टेशन पड़ता है, वहाँ पर बटाटा वड़ा बहुत ही फेमस है। तो मिठाई पूछ ले, ढोकला या फिर चटनी वाले चावल कहाँ पर, गुजरात में, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया है असम। असम में बोरा चावल एक प्रकार की जो बोरा चावल की किस्म होती है, ठीक है, तो जो असम में खाई जाती है। और असम में कब खाई जाती है, तो जब वो बिहू उत्सव मनाया जाता है, ठीक है, और यहाँ पर मछली भी खाई जाती है। नेक्स्ट दिया है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में लाल चींटी की चटनी फेमस है। नेक्स्ट दिया गया है मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश में भुट्टे की खीर और हरियाणा में बाजरे की खीर, ठीक है, याद रखना भुट्टे की खीर कहाँ पर फेमस है, मध्य प्रदेश में, और बाजरे की खीर कहाँ पर, तो हरियाणा में। नागपुर, नागपुर में मीठी दाल, कैसी मीठी दाल, मतलब दाल में शक्कर मिला करके खाते हैं। नेक्स्ट दिया है हांगकांग। हांगकांग में सांप से बनी हुई डिश जिसका नाम है लिंग हु फेन खाई जाती है। नेक्स्ट दिया है झारखंड। झारखंड में मशरूम की सब्जी, ठीक है। नेक्स्ट दिया है त्रिपुरा। त्रिपुरा में वेरमा मछली से बनी हुई एक प्रकार की डिश होती है, ठीक है, त्रिपुरा वेरमा। नेक्स्ट दिया है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में बड़ा पाव बहुत ही फेमस है, ठीक है। मेघालय में तोंगतप, ये भी मछली की चटनी होती है तोंगतप, कहाँ पर, मेघालय में। नेक्स्ट दिया है पश्चिम बंगाल, यहाँ पर झींगा मछली, मछली चावल बहुत ही फेमस है, ठीक है। संदेश रसगुल्ला भी पश्चिम बंगाल का प्रसिद्ध है। नेक्स्ट दिया है राजस्थान। राजस्थान में खाया जाता है मलाई घेवर और चूरमा, ठीक है। बिहार, बिहार दिया है, यहाँ पर लिट्टी चोखा, दाल और चावल, ठीक है, कहाँ का प्रसिद्ध है, बिहार का, दाल चावल याद रखना। आगे देखते हैं क्या दिया गया है। केले के फूल की सब्जी कहाँ पर खाई जाती है, केरल में। सहजन के फूलों की सब्जी महाराष्ट्र में, और कचनार के फूलों की सब्जी कहाँ पर फेमस है, उत्तर प्रदेश में। तो इसे अच्छे से याद रखें। नेक्स्ट दिया गया है पूरन पोली। पूरन पोली यदि आ जाए तो एक प्रकार की यह रोटी होती है जो गुड़ से बनती है, ठीक है, और इसे स्पाइसी कड़ी के साथ खाया जाता है। नेक्स्ट दिया है उधिया। उधिया गुजरात की एक डिश है जिसे कोयले पर उल्टा लटका कर बनाया जाता है। उधिया एक सब्जी होती है, ठीक है, जो बाजरे की रोटी और घी के साथ खाई जाती है। साथ ही साथ यह मठा और दही के साथ भी खाई जाती है। उधिया क्या है, एक प्रकार की सब्जी है जो कोयले पर उल्टा लटका कर बनाई जाती है और कहाँ खाई जाती है, गुजरात में। नेक्स्ट देखते हैं खाना पकाने के तरीके। तो आपको मैचिंग वाले ऑप्शन देकर पूछ सकते हैं कि निम्न में से कौन सा खाना पकाने का तरीका है या कौन सा नहीं है। तो भून कर या सेंक कर, ठीक है, खाना बनाया जाता है, उबाल कर बनाया जाता है, तल कर भी बनाया जाता है, खदकाना, ठीक है, सिझाना और भाप कर भी बनाया जाता है। अब यहाँ यदि आप, आपको कंफ्यूज करना होगा तो क्या दे देंगे, गूंथ कर, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसे याद रखना, भून कर, सेंक कर, तल कर, उबाल कर, सिझाना और भपाना, ठीक है, इस तरह से भापना। नेक्स्ट दिया गया है इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए हैं, जैसे कोई भारोत्तोलक है, भारोत्तोलक लोगों को प्रायः ज़्यादा मांसपेशियां और बॉडी मास बनाने की आवश्यकता होती है, इसके लिए उन्हें प्रोटीन से भरपूर भोजन लेने की आवश्यकता होती है। तो आपसे पूछ सकते हैं कि भारोत्तोलक लोगों को आ, किस प्रकार के भोजन की आवश्यकता होती है, प्रोटीन से भरपूर, कार्बोहाइड्रेट से भरपूर या वसा से भरपूर? तो याद रखना प्रोटीन से भरपूर, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया है समोसे, कटलेट और डबल रोटी ज़्यादा खाने से क्या हो जाता है? मोटापा, ठीक है, मोटापा। और लोह तत्व की कमी युक्त भोजन करने से हो जाता है एनीमिया। लोह तत्व की कमी युक्त भोजन से एनीमिया और समोसे, कटलेट, डबल रोटी ज़्यादा खाने से मोटापा हो जाता है। अब यदि एनीमिया है तो इसके लिए क्या सलाह दी जाती है? एनीमिया से बचने के लिए लोह तत्व युक्त भोजन करने की सलाह दी जाती है। अब कौन सा होगा इसमें भोजन? तो आंवला, गुड़, हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक हो गया, मेथी, ठीक है, इस तरह से तो ये खाने की सलाह दी जाती है। अब देखते हैं प्रोटीन। प्रोटीन की प्रचुरता युक्त भोजन कौन कौन सा है, अर्थात सबसे ज़्यादा प्रोटीन किस किस में पाया जाता है? तो सोयाबीन में, चने, मक्का, दूध, अंडा, दाल, मांस, मछली और बादाम में प्रोटीन पाया जाता है। कार्बोहाइड्रेट किस में पाया जाता है? तो गेहूं, चावल, मक्का, ज्वार, गुड़, शक्कर, मीठे पदार्थों में कार्बोहाइड्रेट होगा, ठीक है। आलू है, शकरकंद, चुकंदर, शलजम, गन्ना, शहद, केला, दूध और रसीले फल। यहाँ पर अंजीर भी आ जाएगा, ठीक है। यदि आपसे पूछ लें जो पोषक पदार्थ होते हैं तो ये हमारे चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। एक ऊर्जा उत्पादक, एक उपापचयी नियंत्रक, एक होते हैं वृद्धि और निर्माण पदार्थ और चौथे होते हैं आनुवंशिक पदार्थ, ठीक है। तो यदि पूछ लें कि वे पोषक पदार्थ जो ऊर्जा उत्पन्न करते हैं मानव में, तो वे कौन कौन से हैं? तो वे हैं वसा है और कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। और उपापचयी नियंत्रक यदि पूछ लें, वे पोषक पदार्थ जो शरीर में विभिन्न उपापचयी क्रियाओं का नियंत्रण करते हैं, तो वो होते हैं विटामिन्स, लवण और जल होता है। और यदि वृद्धि और निर्माण पदार्थ पूछ लें तो वो होता है मतलब जो शरीर की टूटी फूटी कोशिकाओं की मरम्मत करते हैं, तो वो प्रोटीन होते हैं, इसे याद रखना, ठीक है। और आनुवंशिक पदार्थ जो आनुवंशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाते हैं, जैसे न्यूक्लिक अम्ल हो गया, ठीक। यदि पूछ लें कि मनुष्य के शरीर में विभिन्न कार्यों को करने के लिए कितने पोषक पदार्थों की आवश्यकता होती है, तो आंसर इसका होगा सात पोषक पदार्थ। कौन कौन से? तो यही हो जाएंगे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन्स, न्यूक्लिक अम्ल, खनिज लवण और जल, ठीक है। तो अब देखते हैं वसा की प्रचुरता। वसा की प्रचुरता युक्त भोजन कौन सा है? तो दूध है, मांस, मछली, मक्खन, तेल, घी, मतलब दूध से जितने भी पदार्थ बनते हैं जैसे पनीर हो गया, ठीक है, तो इस सब में क्या होगी? वसा सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। फिर दिया है विटामिन्स। विटामिन्स से भी पूछ लेते हैं कि विटामिन्स की खोज किसने की, ठीक है, फंक ने 1911 में। कौन कौन से विटामिन जल में घुलनशील हैं? तो बी और सी, विटामिन बी और विटामिन सी किस में घुलनशील हैं? जल में, जबकि विटामिन ए, डी, ई और के जो होता है ये वसा में घुलनशील होते हैं। अब पूछ लेते हैं कि विटामिन ए से कौन सा रोग होता है, बी से कौन सा होता है और इसकी कमी पूर्ति के लिए किस चीज़ की आवश्यकता होती है, मतलब कौन सा जो है वो इसके लिए महत्वपूर्ण है। जैसे कह दिया विटामिन ए, विटामिन ए से क्या हो जाता है, रतौंधी, ठीक है, या जेरोफिथेल्मिया। तो इसके लिए किसका प्रयोग करना चाहिए, मतलब इसके स्रोत कौन कौन से होंगे, तो दूध होगा विटामिन ए का, ठीक है, अंडे होंगे, पनीर, हरी सब्जियां, इस तरह से। जैसे विटामिन बी से कौन सा रोग होता है, तो बेरी बेरी हो जाता है, इसके लिए मूंगफली, यकृत, अंडा, ठीक है, इस तरह से। फिर यदि पूछ लें विटामिन सी से कौन सा रोग होता है, तो स्कर्वी, ठीक है। विटामिन डी से रिकेट्स, विटामिन ई से जनन शक्ति कम हो जाती है, और विटामिन के जो होता है रक्त का थक्का नहीं बनने देता है। तो इसे याद रखना। और किस विटामिन का मतलब जो रासायनिक नाम है वो क्या है, जैसे विटामिन ए का रेटिनॉल है, ठीक है, विटामिन बी का है थायमीन। विटामिन बी जो है एक समूह होता है, बी वन से B two, B three, B five, ठीक है, बी ट्वेल्व तक। विटामिन सी का क्या नाम होता है रासायनिक, एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल, विटामिन ई का होता है टोकोफेरॉल, और विटामिन के का होता है फ्ली फिलोक्विनोन, ठीक है। तो इसे भी एक बार पढ़ लें, पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं जड़ वाली फसलें, मतलब कौन कौन सी फसलें हैं जो जड़ हैं, ठीक है। तो इससे पूछा जाता है कि तने वाली फसलें, ठीक है, जड़ वाली फसलें, तो इसकी ट्रैक है साग चूमोजी, तो इसे याद रख लेंगे एक बार, साग चूमोजी, जी से तो हमारा जड़ हो जाएगा, क्या हो जाएगा, जड़, ठीक है। तो अब साग के सा से शकरकंद, गा से गाजर, चूमो के चा से चुकंदर और माँ से मूली, ठीक है। ये जो चार दिए गए हैं ये क्या है, जड़ें हैं, क्या है, जड़ें हैं, रूट है, ठीक है। नेक्स्ट दिया है तने वाली फसलें, तो तने वाली फसलें कौन कौन सी हैं, तो ये ट्रैक तो सभी ने पढ़ी होगी। हद कर दी आपने, हद से हा से हल्दी हो जाएगा, हद से का से केसर हो जाएगा, और दा से अदरक, ठीक है, आ से आलू और पा से प्याज। और तने में देखो, तने में ने है और पीछे इसमें भी ने, तो तने याद रखना, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं जिनके अंदर बीज पाए जाते हैं वो कौन कौन से हैं, तो टमाटर है, नाशपाती, चीकू, भिंडी, करेला, खीरा और भी हो सकते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं कि कौन कौन से मतलब फल हैं, कौन सी बीज हैं, कौन सी पत्तियां हैं, ठीक है। तो फल कौन कौन से हैं, तो आम, केला, संतरा और भी हो सकते हैं, ठीक है। बीज होते हैं गेहूं, चावल, मक्का। ऑप्शन दे देंगे कि निम्न में से कौन सा बीज नहीं है, और ऑप्शन में दे दिया गेहूं, दूसरा दे दिया चावल, तीसरा दे दिया मक्का और चौथा दे दिया साबूदाना। तो जो साबूदाना होता है वो बीज नहीं होता है, जबकि गेहूं, चावल, मक्का ये सब क्या है, बीज हैं। नेक्स्ट देखते हैं पत्तियां, तो सरसों, पालक, मेथी ये सब पत्तियां होती हैं। मसाले कौन से होते हैं, सरसों, जीरा, सौंफ, मेथी, इलायची ये सब क्या है, मसाले हैं। सूखे मेवे कौन कौन से होते हैं, तो ये होते हैं सूखे मेवे काजू, मूंगफली, अखरोट, बादाम। नेक्स्ट देखते हैं अनाज। अनाज कौन कौन से हैं, तो चावल, गेहूं, मक्का, बाजरा। फली या जिन्हें दालें भी कहते हैं कौन कौन सी होती हैं, तो सोयाबीन हो गया, काले चने और मटर, सेम, ठीक है। तो ये हुआ आज का सेशन। और आप लोग एक बार जो खनिज लवण होते हैं, विटामिन्स होते हैं, किसकी कमी से कौन सा रोग होता है, किसके प्रमुख स्रोत कौन से हैं, सर्वाधिक जो जैसे पूछ लिया कि विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है, विटामिन बी का कौन सा है, ठीक है, तो इसे भी एक बार पढ़ के जाएँ, ठीक है। Thank you.